Hello students, welcome to Education at Home. तो कई दिनों से वीडियोस जो है वो नहीं आ रही थी, तो अब हम अपनी वीडियोस का सेशन जो है वो शुरू कर रहे हैं दोबारा से। इस सेशन में हम class6 की wow science से स्टार्ट करेंगे। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि उनको सिक्स्थ क्लास के भी wow science के चैप्टर्स जो हैं वो समझने हैं, तो चलिए हम लोग सिक्स्थ की भी wow science स्टार्ट करते हैं और बाकी जो हमारी सेवेंथ और एट्थ क्लास की wow science है उसको हम लोग आगे स्टडी करेंगे, क्योंकि उनके कुछ कुछ चैप्टर्स हमने किए हैं। तो इसके हम वेरी फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए जो जो वीडियो को देखता रहे वो मुझे मैसेज करके बताए कि आप कमेंट करके बताएँ कि आप जो है कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, आपका नेम क्या है और आपके स्कूल में यही बुक लगती है। ये सारी चीज़ें आप मुझे बताएँ, इससे मेरी भी हेल्प होगी और आपकी भी, जिससे मैं आपके लिए वीडियोस, अ, आपके तरीके से बना पाऊँगी कि आपके स्कूल कौन सा है, आप कहाँ पढ़ते हैं। तो मेरी वीडियोस को लाइक शेयर करें सभी फ्रेंड्स के साथ और अपनी जो, अ, चैनल है उसको सब्सक्राइब भी कर दें, जिससे आपको भी मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और बेल आइकन भी दबा दें। ओके, तो चलिए इसका हम फर्स्ट चैप्टर जो है स्टार्ट करते हैं। तो सिक्स्थ क्लास की बुक जो है वो हम फिजिक्स से स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका फर्स्ट चैप्टर है measurement and motion. तो मेजरमेंट का मतलब है चीज़ों को मापना और मोशन का मतलब होता है चीज़ों, चीज़ों के अंदर जो मूवमेंट हो रही है एक जगह से दूसरी जगह जाने में, उसको हम मेजर करेंगे। मोशन जो है वो कई टाइप का होगा, वो भी हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम जो है स्टडी करेंगे मेजरमेंट को। मेजरमेंट के अंदर हम किसी भी चीज़ को मापते टाइम हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, सबसे पहले हम वो स्टडी करेंगे। तो चलिए इसका सबसे पहला टॉपिक स्टडी करते हैं हम, फिजिकल क्वांटिटीज़। तो इसका सबसे फर्स्ट टॉपिक है हमारा फिजिकल क्वांटिटी। तो कुछ बच्चे कह रहे थे कि उनको नोट्स चाहिए हैं, तो नोट्स का आप ऐसे करें, अगर आप खुद अपने नोट्स बनाएँगे ना तो वो आपको कैसे बनाने हैं मैं वो आपको बताऊंगी। उससे पहले सबसे पहले मैं जो भी इसके अंदर अंडरलाइन करूँ ना, आपको वही अपने नोट्स के अंदर लिख लेना है, जिससे आपके नोट्स भी तैयार हो जाएंगे, लेसन भी तैयार हो जाएगा। उसके साथ साथ आपको मैं क्वेश्चन आंसर भी प्रोवाइड करवा दूंगी। एक टेलीग्राम चैनल है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, जिससे आप सारे क्वेश्चन आंसर वहां से कर लेंगे, क्योंकि मैं स्कूल में भी बच्चों को ऐसे ही करवाती हूँ। तो इस तरीके से आप जो है जो भी मैं अंडरलाइन करूँ वो आप अपने नोट्स के अंदर लिख सकते हैं। तो इसके अंदर है कि हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं उनके बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे हम। सबसे पहली फोटोग्राफ में हमारे पास एक, अ, चीज़ है, देखो ये है एक स्टॉप वॉच। हम जो है टाइम को किस में मेजर करते हैं, सेकंड्स में, मिनट्स में और आवर्स में, यानी कि तीन टाइप से हम इसको मेजर करते हैं। हम समय को और तरीकों से भी मापते हैं, जैसे एक दिन हो गया, एक हफ्ता हो गया और एक महीना, एक साल, दस साल, सौ साल, इस तरीके से भी हम इसको माप सकते हैं। तो स्टॉप वॉच जो है वो छोटे जैसे कोई लॉन्ग और runner takes to finish a race, तो इस स्टॉप वॉच का इस्तेमाल जब किया जाता है जब हमें जो है एक रनर की टाइम नोट करना हो कि उसने कितनी देर के अंदर अपनी रेस को ख़त्म किया है, तो ये वो स्टॉप वॉच होती है। इसके बाद आता है एक साइंटिस्ट जो केमिस्ट्री के अंदर चीज़ों को एग्जैक्ट लिक्विड केमिकल्स का वेट करता है। अब वेट किस तरीके से करेंगे हम? वेट के अंदर हम किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे? मिलीग्राम का, किलोग्राम का, टन्स का, क्विंटल का, इन सारी चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे, यानी कि हम चीज़ों को इन सारी यूनिट्स में मापेंगे। तो ये वो फिजिकल यूनिट्स हैं जिनके ज़रिए आप जो है मेजरमेंट कर सकती हैं। इसके बाद है एक लेबोरेटरी के अंदर एक केमिस्ट किस तरीके से चीज़ों को मापता है। वो एक बीम बैलेंस का इस्तेमाल करता है जो कि बहुत ही छोटे ग्राम से भी कम अमाउंट की चीज़ों को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Throughout the ages difficult instrument have been use for measuring the physical quantities, यानी कि जो पुराना समय है वहाँ से लेकर अब तक बहुत सारी चीज़ें मापने के लिए अलग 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 टाइप की फिजिकल क्वांटिटीज़ का यूज़ किया जाता था। उसमें देखो सबसे पहले हमारे पास समय को मापने के लिए एंशिएंट टाइम में था एक सन डायल। सन डायल का मतलब है हमें सूरज की किरणों से पता चलता था कि समय क्या हुआ है, लेकिन अब ये बदल गई है वॉच के अंदर। फुट, फुट को हम मापते थे एक फुट यानी कि एक कदम चलने जितना जो है एक ज़मीन को हम पहले जो है कदमों से मापा करते थे कि हमने कितना चला है, उसके अनुसार कितनी दूरी तय हो गई। लेकिन आजकल हम मीटर रूलर से मापते हैं। तो हमें एंशिएंट और मॉडर्न दोनों तरीके यहाँ बताए गए हैं। इसके बाद है हमारे पास एक बैलेंस। ये है सिंपल बैलेंस। ये वो बैलेंस है जो पहले के ज़माने में लोग यूज़ किया करते थे, लेकिन आजकल ये हमें हम इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस का यूज़ करते हैं जो लाइट से चलता है और जिसमें यहाँ, यहाँ पे एक एक ग्राम का हिसाब होता है कि कितना ग्राम है। इसके बाद ये है हमारा हॉटनेस और कोल्डनेस मापने का तरीका जो हाथ से मापा जाता था, लेकिन अब थर्मामीटर की हेल्प से मापा जाता है। इसके बाद कुछ चीज़ें होती हैं जिनको हम मापने के लिए यूनिट्स का यूज़ करते हैं। तो ये देखो, ये all the physical quantities can be further expressed by using appropriate units and prefixes, यानी कि इनके अंदर हम अब हमने क्या प्रीफिक्सेस लगाने हैं और यूनिट्स क्या लगानी है उनके बारे में स्टडी करेंगे।
तो ये हमारा सेकेंड टॉपिक है SI units and prefixes of some physical quantities, यानी कि फिजिकल क्वांटिटीज में हम क्या प्रीफिक्स यूज करते हैं और कौन सी यूनिट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो किसी रनिंग ट्रैक की लेंथ मापने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। एक तो हमें चाहिए नंबर जिसमें हम उसको डिफाइन कर सकें कि ये 400 मीटर है, 500 मीटर, 500 है, 600 है, और वो है क्या मीटर में। जो हमने ये लिखा है ना मीटर सेंटीमीटर, ये चीज़ें लिखते हैं हम, इनको बोलते हैं यूनिट। और जो हमने आगे नंबर लिखा है वो हो गया हमारा प्रीफिक्स। अब देखो, there are standard units to measure physical quantities. कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स होती हैं जिनको हम फिजिकल क्वांटिटीज मापने का इस्तेमाल करते हैं मापने के लिए। अब फिजिकल क्वांटिटीज मैंने क्या बताया था, समय, वेट और ये सारी चीज़ें। इसके बाद standard unit do not vary from person to person. ये यूनिट्स जो हैं एक, एक इंसान से दूसरे इंसान में वेरी नहीं कर सकती, ये फिक्स होती हैं। अब देखो, जब हम जो है एक चलने के तरीका यानी कि एक कदम से मापते थे कि दूरी कितनी तय करी है, उसमें हर एक इंसान के अकॉर्डिंग अलग-अलग होगा, किसी के कदम लंबे हैं, किसी के कदम छोटे हैं, तो इससे तो अलग-अलग हो जाएगा भाई, लेकिन हमें तो फिक्स चाहिए, तो हमने इसलिए स्टैंडर्ड यूनिट्स बनाई। ये जी होती हैं हमारी एसआई यूनिट्स। इनसे हमें पता चलता है कि फिक्स कर दिया गया है इनको, चाहे कोई छोटे कदम चले चाहे बड़े कदम चले, हमारे पास तो मीटर है, हम उसे माप लेंगे। तो the metric system created by France in 1790 it is a standard set of, set of units. इसके अंदर सेट ऑफ यूनिट्स है ये। इसमें हमें पता चलता है कि, अ, कौन सी यूनिट है, किस तरीके से हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इसको अब हम स्टडी करते हैं थोड़ा सा। For the sake of uniformity, since 1960, scientists use International System of Units और SI system as a standard system of measurement. तो इसी तरीके से 1960 के बाद से साइंटिस्ट ने इसका यूज करना शुरू कर दिया international international system of units का, जिससे हमें पता चलता है कि सारी चीज़ें एक जगह पर एक जैसी हैं। जैसे अगर हमने समय मापा है अपने देश के अंदर, इंडिया में अगर हमारा एक घंटा हुआ है ना, तो अमेरिका में एक घंटा ही हुआ होगा, उससे अलग टाइम्स, उनके एक घंटे में 70 मिनट नहीं होते, उनके में भी 60 ही मिनट होते हैं और हमारे में भी 60 ही मिनट होते हैं। तो इस तरीके से हमने जो है सबको यूनिफॉर्म कर दिया है, यानी कि इसको फिक्स कर दिया है। अब फिक्स हो गया है तो ये बहुत ही अच्छे से हमें समझ आता है सबको। तो इसके अंदर कुछ बेस क्वांटिटी होती हैं, उसके अलावा कुछ बेस यूनिट होती हैं और एक इसके लिए सिंबल होता है। तो सबसे पहले आपको बताया था ना कि दूरी मापने के लिए यूज़ करते हैं हम, लेंथ मापने के लिए यूज़ करते हैं मीटर का, और इसका सिंबल है एम, यानी कि अगर हमने लिखना है 5 मीटर तो हम 5 एम भी लिख देते हैं, 5 मीटर मान लेंगे इसको हम। इसके बाद मास है, इसको किलोग्राम में मापते हैं और इसका सिंबल है केजी। टाइम को हम सेकंड्स में मापते हैं, टेम्परेचर को केल्विन में और इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में। ये इनके कुछ सिंबल्स हैं। तो ये आपने अपने नोट्स में लिखना है, यानी कि आपने नोट्स के अंदर ये टेबल बनानी है। इसके बाद है हमारे पास ये वाली टेबल, इसके नीचे एक और टेबल है। तो इससे हमें इजीली चीज़ों का पता चल जाता है कि हम किस तरीके से इनको पढ़ते हैं। अब कुछ प्रॉब्लम आती है, जैसे अगर हमें ज़्यादा बड़ी मीटर से बहुत ज़्यादा बड़ी लाखों से लाखों करोड़ों मीटर जितना कुछ मापना है तो उसके लिए तो हमें एक छोटा सा शॉर्टकट चाहिए। तो उसके लिए हमने कुछ और चीज़ें बनाई हैं, उसको अभी पढ़ते हैं। तो ये है हमारी उसके लिए दूसरी टेबल। इसमें हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हैं जो बहुत ही छोटी भी हैं और बहुत ही बड़ी भी हैं। तो इसमें देखो, ये हमने मीटर का एग्जाम्पल लिया है। वन ट्रिलियन मीटर को हम टेरामीटर लिखते हैं, वन बिलियन को गीगाबाइट लिखते हैं, वन मिलियन को मेगावाट लिखते हैं और थाउजेंड्स को किलो लिखते हैं। थाउजेंड तो किलो ही होता है, थाउजेंड ग्राम्स होते हैं ना एक केजी में, वन किलो में। तो इसलिए यहाँ पे तीन जीरो लगाई जाती हैं और इसको थ्री भी लिख सकते हैं हम, ten raise to power three लिख सकते हैं इसको। अब जितनी ज़ीरो होंगी पीछे आप उतनी ही पावर लगा सकते हैं उसके ऊपर टेन लिखकर। ये हमारा एक सिग्निफिकेंट फिगर के अंदर आता है। इसके बाद ये सारी टेबल को आपने पढ़ना है। देखो pico, nano, micro, milli, centi, deca, deci, deca, hecto, kilo, mega, giga और टेरा। बहुत ही आसान है इसको याद करना। आप इसको एक लोरी की तरह भी याद कर सकते हैं, इट्स वेरी इजी। तो ये चैप्टर आज हमने स्टार्ट कर लिया है। तो कल हम इसका जो है नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसका नेक्स्ट पार्ट करेंगे। तो इतने आप यहाँ तक इसको स्टडी करें और नोट्स बनाकर मुझे बताएं कि आपने नोट्स बना लिए हैं, तब हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। Okay, thank you so much. आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।